हमने HTML के अंदर अलग अलग लिस्ट के बारे में पढ़ा था। हमने देखा था ऑर्डर्ड लिस्ट होती है, अनऑर्डर्ड लिस्ट होती है, डेफिनेशन लिस्ट होती है, उसके अंदर लिस्ट आइटम्स होते हैं। आप लोग अगर एक वेबसाइट बना रहे हैं तो नेविगेशन बार में फॉर एग्जांपल आप लोगों को लिस्ट आइटम्स डालने पड़ेंगे एक अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर। वहां पर आप लोगों को बहुत सारी चीजें चेंज करनी पड़ती हैं। मैं आप लोगों को इस वीडियो में यही बताऊंगा कि लिस्ट आइटम पे और उसी के साथ साथ उनकी लिस्ट पर किस तरह की CSS प्रॉपर्टीज लगाकर उनको चेंज किया जा सकता है। यार काफी मजा आ रहा है इस कोर्स में। हम लोग पहुंचने वाले हैं अपने पहले प्रोजेक्ट की तरफ बहुत जल्दी इन सब प्रॉपर्टीज को खत्म करके, इसलिए नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच ओपी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. तो गाइस मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और सबसे पहला काम करूंगा वीडियो 25 बनाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पर शिफ्ट राइट क्लिक करके मैं ओपन विद कोड करूंगा। देखो लोग जो है वो सेंचुरी सेलिब्रेट करते हैं, पचास एंड हाफ सेंचुरी सेलिब्रेट करते हैं, मैं क्वार्टर सेंचुरी भी सेलिब्रेट करूंगा। 25 वीडियोस हो गए, कॉन्ग्रेचुलेशन लिख दो कमेंट में जल्दी से सब लोग। अब यहाँ पर index dot H T M L बनाते हुए आप लोगों को बताऊंगा कि एक लिस्ट है उसको किस तरह से स्टाइल करना है। यार देखो लिस्ट की स्टाइलिंग इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है ना कि अगर आप लोग एक नया बार बनाना चाहते हो तो उसमें लिस्ट आइटम का इस्तेमाल 70 टू 80% टाइम करोगे ही करोगे। अब यहाँ पर मैं जल्दी से वर्ड रैप को टॉगल करके और स्क्रीन कास्ट मोड ऑन कर लेता हूँ ताकि आपको दिखे मैं क्या कर रहा हूँ। और मैं यहाँ पर लिखूंगा CSS list, ठीक है। मान लो मुझे एक Navbar बनाना है, ठीक है। मैं एक टिपिकल एग्जांपल के साथ स्टार्ट करता हूँ जो कि यूज़ करोगे एक्चुअल में आप लोग। नैव लिखने के बाद मैं कहूँगा यार एक अनऑर्डर्ड लिस्ट बनाओ, एक एल आई बनाओ, वहाँ पर लिखो होम, ठीक है। और इसी के साथ साथ और कुछ एल आईज बनाओ, यहाँ पर मान लो लिख दो अबाउट और मान लो यहाँ पर लिख दो कॉन्टैक्ट। तो मैंने यहाँ पर अबाउट लिख दिया, यहाँ पर कॉन्टैक्ट लिख दिया। अब सबसे पहले तो आप लोग ये Playlist एक्सेस कर दो, नहीं तो मैं आपके घर पे आऊँगा और आपका कंप्यूटर छीन के खुद एक्सेस कर लूँगा Playlist और बुक मार्क कर दूंगा आपके कंप्यूटर में। अच्छा लगेगा आपको? नहीं लगेगा ना, तो इसलिए आप खुद ही कर दो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि github dot com slash CodeWithHarry slash Sigma web dev course में मैंने आप लोगों को सारा Source Code दिया है, इसको भी आप लोग को एक्सेस करना, ठीक है। ये सब चीज़ें आप खुद ही कर लोगे तो अच्छा लगेगा मुझे। अब यहाँ पर आप देखो, मैं इसको ब्राउज़र में खोल के आप लोग को दिखाता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो ये इस तरह से रेंडर हुआ, जो कि एक डिफ़ॉल्ट बिहेवियर होता है। अब लिस्ट के अंदर कुछ स्टाइलिंग्स आप लोग कर सकते हो, जिसका एक सबसे बड़ा यूज़ होता है कि आप इसको एज अ Navbar दिखाना चाहते हो। अब देखो जब भी बाय डिफ़ॉल्ट एक लिस्ट बनाई जाती है, जैसे मैं अगर इसी लिस्ट की बात करूँ, इंस्पेक्ट करके आपको दिखाता हूँ और अपना थोपड़ा छुपा देता हूँ ताकि आप लोग को नीचे दिखे एक्चुअल में मैं किस चीज़ को पॉइंट कर रहा हूँ। अब देखो यहाँ पर इसका डिस्प्ले प्रॉपर्टी लिस्ट आइटम होता है। जैसे हमने पढ़ा था डिस्प्ले ब्लॉक के बारे में, हमने पढ़ा था डिस्प्ले इनलाइन के बारे में, हमने पढ़ा था डिस्प्ले फ्लेक्स और ग्रिड के बारे में। इसका डिस्प्ले वैल्यू लिस्ट आइटम होता है, जिसका मतलब ये होता है कि इसमें एक मार्कर होगा और एक आइटम होगा, ठीक है।
अब अगर आप लोग चाहते हो कि इसके डिस्प्ले को चेंज करो, कर सकते हो आप चेंज। अगर मैं इसके डिस्प्ले को ब्लॉक कर दूं तो इसका डिस्प्ले ब्लॉक हो जाएगा, but that's not a good approach to remove this marker. अगर आप इसके मार्कर को रिमूव करना चाहते हो तो कैसे करोगे? इसके मार्कर को रिमूव करने के लिए देखो एल आई के अंदर एक मार्कर होता है और एक जो इसके अंदर का कंटेंट है वो होता है। दूसरे एल आई में जाओ, एक मार्कर होता है, एक ये होता है। तो ये इसको कैसे मिलता है? इसकी डिस्प्ले जो होती है वो लिस्ट आइटम है, इसीलिए इसको ये सब मिल पा रही है। दो दो चीज़ें हैं इसमें, it comprises of a marker and list item, ठीक है। अब इसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिनकी बात करेंगे। एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो होती है वो होती है List Style. अगर आप List Style को नन कर दोगे तो आप यहाँ पर देखो ये गोला गायब हो जाएगा, यानी कि मार्कर गायब हो जाएगा। अगर आप लोग List Style को let us से इनमें से कोई भी वैल्यू रखते हो, आप ऊपर देखो कैसे चेंज हो रही है, ऊपर ऊपर देखो, ऊपर सर्कल करूंगा मैं, यहाँ पर ये सारी वैल्यूज़ का इस्तेमाल किया जा सकता है। देवनागरी भी होती है गाइस, देवनागरी करोगे तो एक दो तीन चार आएगा। List Style को आप देवनागरी भी कर सकते हो, लेकिन यूजुअली हम क्या करते हैं कि इसको टारगेट करते हैं, इसको बंद करता हूँ, इसको टारगेट करते हैं लिस्ट आइटम को। Let us से मैं यहाँ पर लिखता हूँ स्टाइल और मैं कहूँ नैव के अंदर जो यूएल के अंदर एल आई है उसका आप क्या करो, List Style को कर दो List Style. देखो अगर मैं एक Navbar बनाना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, List Style को नन कर दूंगा, लेकिन जस्ट आपको देवनागरी करके दिखाता हूँ। और जैसे मैंने इसको देवनागरी किया, देवनागरी I think Devanagari, okay मैंने देवनागरी की स्पेलिंग गलत लिखी है, my bad. और आप देखो यहाँ पर जैसे मैं इसको देवनागरी करूँगा, Devanagari D E V A N A G R I, Devanagari, ठीक है। हाँ अब देखो आप लोग यहाँ पर वन टू थ्री जो है आप लोग को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग चेंज कर सकते हो इसकी List Style प्रॉपर्टी को चेंज करके। अब यहाँ पर आप देखो जो इसका मार्कर है और ये जो कंटेंट है, इन दो हिस्सों से मिलकर ये बना होता है। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूँ। अगर मैं इसके बैकग्राउंड को, बैकग्राउंड को येलो कर दूँ, मैं कहूँ बैकग्राउंड कलर येलो, ठीक है, यहाँ पर मैंने येलो कर दिया इसका बैकग्राउंड कलर, तो आप देखो मार्कर रह गया। मार्कर इसका मतलब बाहर है लिस्ट आइटम के, लिस्ट आइटम के अंदर नहीं है। लेकिन मैं चाहता हूं कि जो मेरा मार्कर है वो लिस्ट आइटम के अंदर आ जाए। कैसे करूंगा मैं? List Style पोजीशन का इस्तेमाल करके। तो मैं यहाँ पर आऊँगा और मैं कहूँगा भाई जो List Style पोजीशन है ना मेरी, इनसाइड कर दो, यानी कि जो मार्कर है उसको अंदर ले जाओ। और अब मार्कर मेरा अंदर आ गया, यानी कि कोई भी बैकग्राउंड लगाया जाएगा, बॉर्डर लगाया जाएगा, वो पूरे पे लगाया जाएगा। बॉर्डर भी लगा के दिखाता हूँ, बॉर्डर भी लगा के दिखाता हूँ। ये लो border two pixel solid black. और यहाँ पर आप लोग देखो जैसे ही मैंने two pixel solid black border लगाया, आपके मार्कर्स अंदर है। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पर List Style पोजीशन को इनसाइड कर दिया है। और जब भी मैं List Style पोजीशन को इनसाइड कर दूंगा, इसका मतलब जो मेरा मार्कर है वो मेरे एल आई के अंदर है। क्या मैं इसको एक इमेज से रिप्लेस कर सकता हूँ? येस, मैं कर सकता हूँ इसको एक इमेज से रिप्लेस। तो मैं यहाँ पर List Style इमेज प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर सकता हूँ और यहाँ पर मैं एक इमेज का यूआरएल लगा सकता हूँ। तो यूआरएल और इसके बाद यहाँ पर मैं एक इमेज का यूआरएल लगा सकता हूँ। Let us से मैं एक इमेज का यूआरएल जो कि ये है, मैं आप लोग को दिखा दूँ, इसको अगर मैं इस्तेमाल करना चाहता हूँ तो यहाँ पर हमारा आया क्यों नहीं है, let me see, forbidden. Okay, actually वो image for some reason accessible नहीं था, इसलिए मैंने ये वाला इमेज यूज़ किया है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि इस इमेज को यूज़ करते ही मार्कर की जगह पर ये इमेज आ गया। आप लोग को एक चीज़ और दिखाता हूँ, मैं इसको कमेंट आउट करूँगा और ये यहाँ से चला जाएगा। ऑब्वियसली मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, जो मैंने List Style को देवनागरी किया, मैं List Style टाइप को एक इमोजी भी सेट कर सकता हूँ। और मान लो मैं ये बंदर वाली इमोजी सेट करता हूँ और आप लोग देखो यहाँ पर ये बंदर आ गया। तो आप लोग अगर ये बंदर लगाना चाहते हो तो कुछ इस तरह से ये बंदर भी लगा सकते हो। अब इसके बाद एक सिंटेक्स के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। आप List Style टाइप को, जैसे कि मान लो मैं इसको डिस्क करना चाहता हूँ और इसके बाद पोजीशन को मान लो मैं इनसाइड करना चाहता हूँ और उसी के साथ साथ इमेज को मान लो मैं ये यूआरएल सेट करना चाहता हूँ, ये तीनों मैं एक साथ एक ही बार में कर सकता हूँ। आप देखो यहाँ पर जैसे मैंने इसको ये किया और मैं इसको कमेंट आउट करूँगा, इसको कमेंट आउट करूँगा, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैं अगर ये यूआरएल यहाँ से हटा दूँ तो सिर्फ डिस्क यहाँ पर आ जाएगा। आप देखो ये डिस्क यहाँ पर आ जाएगा और ऑब्वियसली अगर मैं डिस्क यहाँ पर हटा दूँ तो यूआरएल यहाँ पर आ जाएगा। तो मैं अगर डिस्क यहाँ से हटा दूँ तो ये इनसाइड और यूआरएल यहाँ पर आ जाएगा। आप यहाँ तो डिस्क यूज़ करना चाहोगे एक बार में या यूआरएल यूज़ करना चाहोगे ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। बट मैं अभी फॉर द सिंटेक्स एक मैं इसको तीनों को ऐसे ही रख देता हूँ। आपको इन या, या तो आप ये दोनों यूज़ करोगे एक बार में या ये दोनों यूज़ करोगे ऑब्वियसली, ठीक है, फॉर ऑब्वियस रीजंस, क्योंकि या तो आपका इमेज दिखेगा या डिस्क दिखेगी, ठीक है। सो I hope कि समझ में आ गई ये चीज़ आप लोगों को और List Style इमेज आप लोग जो है क्लियरली समझ गए कि किस तरह से शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी यूज़ करनी है। मैं अभी इसको ज़रा कमेंट आउट करके डिस्क ही रहने दूंगा। इनफैक्ट ये बंदर मुझे अच्छे लग रहे हैं, या फिर एक स्माइली अगर रख दूँ तो कैसा रहेगा, या फायर रख दूँ तो कितना अच्छा रहेगा। तो फायर भी मैं रख सकता हूँ कुछ इस तरह से। It looks pretty good. तो लिस्ट को काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था Navbar को बनाने के लिए हम यूजुअली Navbar बनाने के लिए कुछ इस तरह के काम करते हैं। आपको मैं दिखा ही देता हूँ कि ये जो मेरा एल आई के ऊपर मैंने जितनी भी चीज़ें डाली हुई है ना, मैं ये सब हटाऊंगा और ये बॉर्डर वॉर्डर सब हटाऊंगा। यूजुअली हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक तो List Style को हम करते हैं नन, ठीक है, एल आई में, इनफैक्ट एल आई में करूँगा ये चीज़ में ताकि सब में अप्लाई हो जाए। List Style none. जब भी आप कोई चीज़ यहाँ पर लिखते हो एलिमेंट डॉट स्टाइल में, वो एज आपका, मैं आप लोग को ये बंद करके दिखाता हूँ वीडियो, वो यहाँ पर एज इनलाइन स्टाइल ऐड हो जाता है। आप देखो यहाँ पर मैं जो चीज़ टाइप करूँगा, यहाँ पर जो चीज़ मैं यहाँ पर ऐड करूँगा या हटाऊँगा यहाँ से, एलिमेंट डॉट स्टाइल में जो चीज़ लिखी जाएगी वो यहाँ पर ऐड हो जाएगी एज इनलाइन CSS। ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। सो मैं यहाँ पर नहीं लिखूंगा, मैं कहाँ लिखूंगा, यहाँ लिखूंगा, List Style नन कर दूंगा और आप देख सकते हो List Style नन करने से ही गायब हो गए। फिर यूजुअली हम डिस्प्ले फ्लेक्स करते हैं ताकि ये हॉरिजॉन्टल हो जाए, ठीक है, और वो इसके कंटेनर पे करते हैं, यूएल पे, ठीक है, यहाँ पर नहीं करेंगे, यूएल पे करेंगे। तो डिस्प्ले फ्लेक्स करते हैं इसके कंटेनर पे ताकि इसके सारे आइटम्स फ्लेक्स बन जाए, ठीक है। और जो लिस्ट आइटम होता है उस पर यूजुअली हम क्या करते हैं, जो पैडिंग होती है वो सेट करते हैं। मान लो 23 पिक्सल्स मैंने करी तो ये देखो कुछ इस तरह से हमारा जो Navbar है वो बन जाता है।
But that's not the point of this video. आने वाले वीडियोस में हम बनाएंगे बढ़िया बढ़िया तगड़ी तगड़ी वेबसाइटें बनाएंगे, टेंशन बिल्कुल मत लेना। अभी Playlist को एक्सेस करना, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क, यहाँ क्लिक करके save. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.